कारण कोजने की कोशिस कर रहा है, आठनास स्कल देख रहा है, किस तरह हस्त्रय की गई बच्छे के? देखने से तो लगता है कि आँख दोनों डैमेज है, अब जब तक post-mortem नहीं होता है, तब तक internal injury के बारे में फता नहीं चल पाएगा, पुस्त मार्टम के बाद ही इंटर्नल इंजोई और कॉज आफ से खशार्टल इस तक रहने दीजिए अबी, तो रहने दीजिए ना परतक कलीचे से, चपल अपने चपल की जाए, चपल मेल गया, चपल अब लेडी तो है आख में, रिथम द्रिष्टिया में लगता है, अप्तिया ही लगता है, अप्तिया ही लगता है अगर आब पोष्ट जाएगी, क्या पर्थम द्रिष्टिया क्या लग रहा है, सारे, आख से ब्लेडिंग तो है, पर्थम द्रिष्टिया में यही दिखाए पड़ रहा है, क्या आख से ब्लेडिंग है, और कहीं पर अपरेंट इंजीरी शरीर पर नहीं दिखाया पड़ता है, इसके लिए बोर्ड ऑफ डॉक्टर्स से हम लोग रिक्वेस्ट किये हैं, पोष्ट मर्टम के लिए जिससे एक्च्वल कॉज अफ देफ पता लगेगा, और बहुत सारी बात अभी पता चल रहे हैं, हम अनुसंदान में आगे बढ़ रहे हैं, जब तक कुछ लॉजिकल कंक्लूजन नहीं आ जाए, तब तक इस तरह की तीम बुलाई जा रहे हैं, इस अरिजात के लिए, एफसल और डॉग इसका अट्री टीम को पहुँच रही हैं, और हम लोगों का भी टेजिकल टीम लगा और एक्जेक्स काउज अब डिस तो जब उस्टमार्टम करेंगे बूर्ड अफ डॉक्टर्स तो पता चलेगा क्लूजन रहने दीजे अबी, रहने दीजे ना